वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की फते पैरेदार बैप्टी भी देख रहे दर्ष्ट का दा मैरी नारत्व स्वागत करती हैं आजर हाथ वाडेली आश्टा मुद्धा प्रोग्राम लेकी वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की फते एक सो चती दिना तो पोखर तालते बैठे वापु सूरसी खालसा जो बंदी सिंगा दी रिहाई देली संगर्श कर रहे हैं पुलिस पलो दोबारा जबरी जुक्के उनानू हासबताल ताकल करवाया गया है तो आड़ी हिस्ते कीटी पनिया है जड़ी देली तटकना वह बहुत काट गिया तो ओसकारन उनने डॉक्तरा ने उनना नूढ़ी हिरो हाट जड़ा लुजाने दा दियाना धिरो हाट उत्थे उनननों पेच देता उत्थे रहा परकाल जेता तो ते उननना जड़ा अलाजा शुरू हो गया श्रीर वेच पता जड़ी ऐसी कर देया किए बापु सूर सिंह खाल ना जबरी जड़ा पोल्स ने चुक्एया तो कि बापु सूर से खाल ने अलान कीता होया कि जा बंदी सिंहां दी रिहाई जा शीह हिं दी पूर नाने बिल्कुल साह आ गर गल के ओ सर्फ तै शहादत पराप्त करन्ले जा बंदी सिंगा दी रहाई ले ओ अपना जड़ा शिंगार्षा उन्ना ने शुरू कीता सो सरकार जड़ी ओ ऐस विले उन्ना दी जड़ी शहाधता ओ नहीं होन देना चाओ दी एस तो पहला भी उन्ना नू जबरी चोकके सितनो जानदे से बला स्ताल रख्या गया सी ते उन्ना अपने हाथ देना आज जड़ी ओं मुज ने पाऊं ते ना किसे नू मतलब अपने मुज कोई चीज पहुंड दी आग्या दों प्राद उना जिस्तरा पहला भी किता गया सी के वो नाकते टांके लाके जड़ी नाली सी ओफेट कर देती कि सो सरकार आजड़ी ओए ऐस वह बापू सूरत से खालसा नू मतलब उना दी जड़ी जड़ी नेड़े आ रही सी ओनू किसे भी कीमत नही जड़े हों दीनाचाऊ दी शिंहार्शनल लंबा करके एदी मतलह केमर तोड़ना चाहोदिया ताके काम हीछा को मंज हटक कज़े यह सरकार जाना भी आते हैं ए जड़ी गाल साड़े सम्ची सांवड़े आया के शरकार आ जड़ी नीयत करके घुट लिया है आजेशा ते बाद नितिया बापु सुराइज सिंग खालसा दी सेट बारे सरकारी डॉक्टरां दा की कहना है ते एस टाइम बापु सुराइज सिंग खालसा की इलाज हो रहे हैं बैसे स्त्रमा पहला मिल्क गणती आ है के जड़ा लोग्याने दा सेवल सरकारी हास पितार पहला उन्हाना उत्वे से दा उत्वे रात दाखल करा आया अश्या नहीं जडिए शारे एसे लेखें या नितिया पूंचे कि उना ती दिल दी तड़ करना वह बहुत कटी हुई है ते उत्थे दे ड़क्टरा ने मतलव सारे जड़े टैस्ट लैंड तो बाद ए रिजल्ट कड़ या कि उन्हादा वैसे उन्हानु कोई रोग निदेल देल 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 पमारीदा परंतु क्योंकि प्ताशियम दी कमी होगी बहुत लंबा समा हो गया नहीं पोजन निल्या तो प प्ताशियम बारे ड़क्टरा ने कहना के उन्हानु एदे लेई जड़ी गोडिया ओ देनी पेंदिया प्रंतु बापु सूरसें खाल्सा मूर आई कोई चीज लेंड ले त्यार नी सो ओ डाक्टर उन्हानु मतलों एदा की अल्टरनेट अवलाब के उन्हान दा बटाशियम बदों देले की कर देने सो जड़ी गाल में पहलना कीतिया के सरकार आजड़ी ओहो बापु सूरसें खाल्सा दी सहाधत नूं हर हिल्ले रोकना चाओ दिया ते दूसरे पासे बंद सब्सक्राइब के उन्हान दे शरीर वेचे जड़ी पुटाशियम दी कमी हो या जा इस तरह जड़ी लुडिन दे बटामन हो देने उन्हान दी कमिया तो ओ दे बारे डाक्टर ने जड़ी ओन्ना दा अलाजा जड़ी रहे ने बीती रात जिस तरह बापु सूरसें खाल्स अनु जबरी चुक्के हस्पिताल दाखर करवाया गया इस कटना दा संगर्षते की परवाब पैवेगा वे जिस तरह मैं कल की तिया कि सरकार इकता इस शिंगर्षन नू लंबा करना चाहूं दिया ताकि जड़ी जमें शिंगर्षन लंबा जाओ दा कौम ठक के हार के जड़ान जड़ा ओव इस जोशकार अटावर ते जा चड़ा इसी सो नौजवार बरगदा जड़ा जोशा क्योंकि लंबा समा नहीं रहता जदे हां कदे वाली गल होंती है सो सरकार दी जड़ी मतलब जड़ी ओ सिगल कर देया के कूट नित्य हां ओई चाहूं दिया कि शं तो यह मतलब सरकार वह लोह पर भूपी तरणा य। लिए वाला शिंगार्श य। प्रंतो जड़ी गल एक उसी सवाल आजड़ा तो अड़ा के ए जड़ा आज रभीति राज सरकार ने बापकु सुरसे खाल सानु जबरी चोक के अथास दाखल कराया दूसरी गल जड़े शंगार्षे दे मतलब मोरी ने उनना जेविच बखरे में बाली स्थितिया जड़ी ओ पैदा करनी तीसरी गल जड़ी ऐसी कल भी कीती सी के जड़ो जड़ो संगार्षे लम्मा पेंदा जान्दा थे और उस बारे कुछ ऐस तरा दिया हवामा ने सच्चि शुरू हो जानती आने के को अंतर खात्र में समझें तर थे संघ्ता हो रहां ज्या की जतो एं श्यस तरा दिया मतलब मतलब बढ़ा सता जा गयते है नियाने शनल जादी ँरू भी लाकणी वो तोड़ दिती जावे जस्तना तुसी कितीया के कोच जड़े आगूने उननानु भी केसे टांगतरी केदना दवा देना और केसे लोव लाल सदेना उनना भी होली होली बापस मोड़ा जावे सु सरकारा जड़ी बड़े मतलब शाजर पूरंटा अंगनाल एसे संगर्ष दी मतलब कमर तोड़नली हर संभब अपरला जिड़ा कर रही है तो बार बार बाप्पु सुरसिंग खाल सानु जबरी चोके अस्ताल दाखर करोना उदा हिस्सा संगर्ष दे विच जो बार आया सी ओवी जदो बाप्पु सुरसिंग खाल सानु असपताल तो उन्हा पिंड पहुंचाया गया सी उस तो बाद ही आया सी शायद की तेने किते सरकारी में पहूस कर रही है विच्छ उनननू दोबारा हसपताल चदाखर कीता जावे क्यूंक से यह बड़ा मठा रहा प्रांतु जदो उनना नूं रहा कार देता जेल चोंबी अपना हस्पिताल चोंबी एक सो साथ को उन जादों भी ते जदों वो जाके द्वारा बापस अपने पैंड बैठे तो शिंगार्ष जड़ा उन्हारा मिलना शुरू हो गया सो सरकारा किते ना किते ओ गालवी सरकार देते आंचा कि जदो वापसूर सेंखाल सा जड़ा मोख केंदर बान चुपका वाया सो जदो उसे संगार्ष दे केंदर ते ओ नहीं ता हो दे नाल संगार्ष दे जड़ा तिक्खा बाना ओदे ते पर वाप पैना भी कुदरती या सरकार दे किर दवारा बापसूर सिंग नो जबरी चुक कंदी कारवाई कीती है इस दप विक विच संगार्ष कमेटी की एक्शन लन दी है तो एक ता है के इस गलदे नाल जड़ी सरकार दी बद नितिया को बिलकुल सपस्ट रूबे सामने आ गिया सरकार ते प्रोसा नहीं किता जा स कि ऐस सरकार ने ता इस दे बावजूद जिघर गार्ष कमेटी सरकार दी है तो अधे तो बाद सिंगार्ष कमेटी सरकार दी आ चाहिए या प्रोसा जड़ा ओव लोग शोड़ी कौम देश शो आ रखना चाहिए था सरकार नो मैं पहला भी गल कीती है कि मामले नो लटकौन दी कोशिच कीती जा रही है गलवात बाली टेवल ते भी मुखमंतरी ने जड़ी गल कीती सी ओधे वेच भी सरकार किते हैं निसी सर्फ ते सर्फ अदालता सी सरकार बलकुल बिलकुल पूरी तरह बादल सरकार तो दुखी नाल दी नाल एजड़ा पंथक मुद्दावा जड़ा गबीर पंथक मुद्दावा जड़ गया कि बापू सूर सेंग खाल सा जड़ा ओधी बादला कारण होई है तो बादला नू लगदा कि किते ना किते जी जे सारा कुछ कठा हो जादा ता फेर उनना पंजाब चो नामों शाना जड़ा ओभी मेट सकता तो उनना दे मांदा मतल जो इस डर भी या ते एशाच भी या कि जे ओन वाले दिना दे मेचे बापू सूर सेंग खाल सादी शी हिदी हो जान दिया तो उस सिद्धा सिद्धा तुम्हें बाहरा जड़ा ओप्रकास सेंग बादल होगा तो इस सारी गल्ना ने जड़िया इन वेख दया होया सरकार च जो म आज़िया के शिंगर्षा नों खुंटा केंता जागाता कुल्मिला आके संगर्ष दे पविखवारे तुसी आचे थाहर तारीख देसगी की कहना जोंदे को शींगर्ष दा अर्थ शिंगर्ष ज्येतां सेंगर्षे शंगर्षे ही रहा तां सरकारनों चुक्णा ते फेर जड़ा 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 एननु वसी मतलब बचानी सकांगे एननु अग्गे नहीं लेकर जा सकांगे दो इंगला ने सो जेस्तरह जी कमजोरी बीती रात ज़दो मठीज खालसा नू पॉल्स ने उथे जड़ी चुक्या ते उत्ते जड़े मजूद सी उन्हा ने जड़ी कमजोरी दखाई यह कमजोरी और वाले दिना चेश शह आर्षय चाही दी सो किसे ने भी मतलब मतलब ओस विले पोर्स नू रोक कर दी कोशेश नहीं किती के बापू सूर सेंग खालसा नू असी मतलब ये सस्थान तो जबरी चोके नहीं लियार देना किसी तरह दा ब्रोध दा परगटावा जड़ा सवाय नार्या तो होर नी होया सो एस तरह दिया गल्ला ने जड़ियां सरकार को उख दिया कि कॉम अजड़ी कितों तक जा सक दिया ब्रोध तो एजड़ी गलत उसी सवाल है जड़ा ये बड़ा गंबीरा कि और बाले दिनाच जेता शंगार्ष होर तिखा होगा कॉम ओसी शंगार्ष ते प्रोसा करोगी त सब्सक्राइब तक जाओगा ये दे विचे भी कोई दोर है मानी जे शंगार्ष खुंडा हो जान्दा कॉम दा प्रोसा जड़ा जिस तरह सी गल करते हैं कि और बाले दिनाचे फवामा विचलनी आने सचे जूटियां सो जे कॉम दा प्रोसा जड़ा ओहो मद्दम होंदा प्रोसा में सब्सक्राइब तुंड़ ऑले देनाचे डेले पास तकड़ी चोल दीजा मोरी नतिनर्फ करद हैं कि सच्चे मनालो एंको अपनां जे si गलडी परवा करते हैं इस संगर्ष कमिटी की कर दिया इस गल्दी परवा छड़ के आप सिद्धे रूप देविच मदान चावे ते इस संगर्ष जड़ा इन्हों असी जित दियां बुरूहां तक लेके जा सकते हैं एक कोई बहुता ओखा नुए इतिहास कवा है कि संगर्ष ओ जित फते करदा है जिस संगर्ष नू निर्स्वार्थ हो के कौम बलो हुंगारा मिलता है ते सरकार जिस तरह अपनिया मकारी परियां चालना देनाल इस संगर्ष नू तोरण मरोड़न दी कोशिश कर रही है कौम नू इस गलवाल त्यान देना ते अपने बिड़े हो संगर्ष देविच पूरी तान देही देनाल बापु सूरा सिंग खालसा दा साथ देना चाहिए फिर कौन की कहनदा है ते कौन की करदा है कौम नू एक कदे नहीं सोचना चाहिए ताही बापु सूरा सिंग खालसा वलो बिड़े आ गया संगर्ष अ एसी साड़ा आश्टा मुद्धा प्रोग्राम काल नमे मुद्धे देनाल तो आड़े सामने फेर हाजिर हो मागे सानुद्यो इजार्जत वाइगुर जी का खाल सा वाइगुर जी की फतेर